क्या आप वर्किंग वुमेन हैं और चाहती हैं कि थोड़े समय में स्वादिष्ट और पौष्टिक भोजन बना पाएँ? तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इन टिप्स को फॉलो करके आप भी चुटकियों में स्वादिष्ट खाना बना सकती हैं। अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर देखें। नंबर वन, कभी-कभी चावल जल जाता है और फिर चावल से जलने की गंध आती है, जिस वजह से कोई भी खाना पसंद नहीं करते। तो इस टिप को फॉलो करें। चावल को ऊपर से निकाल अलग बर्तन में खोल के रखें। जब चावल थोड़ा ठंडा हो जाए तो गंध उसकी चली जाती है। नंबर टू, जब भी दूध उबालें तो बर्तन में थोड़ा सा पानी ज़रूर डालें। फिर दूध ऐसा करने से दूध बर्तन में चिपकेगा नहीं और दूध को धीमी आंच पर ही पकाएं। नंबर थ्री, सिर्फ 10 मिनट में परफेक्ट पुलाव बनाने के लिए एक कप पुलाव चावल को धुल लें और कुकर में घी के साथ खड़े मसाले भून के चावल डाल दें। डेढ़ कप पानी और कुछ बूंदें नींबू रस के साथ एक सीटी आने तक पकाएं। पुलाव खिला खिला और स्वादिष्ट बनेगा। नंबर फोर, जब प्याज काटते हैं तो आंखों में आंसू आते हैं और आंखें बंद होती हैं, तो आप इस ट्रिक को फॉलो करें। प्याज को छील के एक जिप लॉक बैग या टिफ़िन में करके 10 मिनट के लिए फ्रीज़र या फ्रिज में रखें और फिर काटें, आंखों में बिल्कुल नहीं लगेगा। नंबर फाइव, मिनटों में कोई भी सब्ज़ी बनाने के लिए प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च इन सभी को अच्छे से साफ़ करें और बिना पानी के मिक्सी में पीसें। फिर कढ़ाई गरम करके थोड़ा तेल ज़्यादा डालकर सभी चीज़ों को बढ़िया से भूनें। फिर मसाला भी डालकर अच्छे से पका लें और ठंडा करके जार में स्टोर करके 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में रखें। जब सब्ज़ी बनानी हो तो दो चम्मच मिक्स का यूज़ करके सब्ज़ी तुरंत बना सकती हैं। नंबर सिक्स, हमारे किचन में अक्सर छोटी इलायची का यूज़ होता है तो छिलके को फेंके नहीं और जो लौंग के छोटे टुकड़े होते हैं उन्हें भी नहीं फेंकना। दोनों को चाय पत्ती के डिब्बे में मिला दें, चाय बहुत स्वादिष्ट बनेगी। नंबर सेवन, जब आप फ्री हो तब लहसुन छील लें और अदरक को साफ़ करके दोनों का पेस्ट बना लें और एक जिप लॉक पन्नी में भर के फ्रीज़र में दो हफ्तों के लिए स्टोर कर लें। जब यूज़ लगे तो तुरंत यूज़ करें। अगर यूज़फुल टिप्स आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी इसका लाभ उठा सकें।